आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि घटाव का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले घटाव का अर्थ समझते हैं। घटाव का अर्थ होता है कमी या घटाना, यानी कि किसी चीज़ की कमी होना या किसी चीज़ को घटाना को हम घटाव कहते हैं। तो घटाव का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा जोड़, और जोड़ का अर्थ होता है मिलाना, जोड़ना या संयोग। तो आइए अब हम घटाव और जोड़ को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि गणित की परीक्षा में उसे कुछ जोड़ और घटाव के सवाल हल करने के लिए दिए गए थे, या फिर आप कह सकते हैं कि उसने पहले जोड़ और फिर घटाव करना सीखा।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।